दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं ये मारुति सुजुकी की वैगनर है, दो हज़ार पंद्रह का मॉडल है, पेट्रोल कार है, C N G plus petrol car है। तो मैं आज इसका डैशबोर्ड खोलने जा रहा हूँ। डैशबोर्ड क्यों खोलने जा रहा हूँ? क्योंकि इसका इवापोरेटर कॉइल लीकेज हो गया है, इस वजह से मैं इसका डैशबोर्ड खोलने जा रहा हूँ। दो हज़ार पंद्रह का मॉडल है। तो तो सबसे पहले मैं बैटरी की वायर निकाल देता हूँ और इससे पहले मैं दो हज़ार तेरह चौदह का डैशबोर्ड खोल चुका हूँ। आप अगर देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ रहेगा, वहां जाके आसानी से देख सकते हैं। तो चलो सबसे पहले मैं बैटरी की वायर निकाल देता हूं, फिर आगे का खोलने का प्रोसेसिंग आपको बताता हूं। चलो फिर लग जाते हैं खोलने के लिए। तो जैसा कि देख पा रहे हैं बैटरी की वायर मैं निकाल चुका हूं और सबसे पहले मैं कंसोल बॉक्स खोलता हूं। जैसा कि मैंने हर वीडियो में आप देख ही लेंगे। सबसे पहले कंसोल बॉक्स खोलता हूं क्योंकि डैशबोर्ड को पलटी मारने की जगह नहीं मिलती है, इस वजह से कंसोल बॉक्स पहले ही खोल देता हूं मैं। तो सबसे पहले ये वाला खोल देता हूं मैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं ये वाला भी खुल चुका। तो एक स्क्रू दिया है यहाँ, जैसा कि देख पा रहे हैं, और साइड साइड में एक इधर स्क्रू रहेगा यहाँ और एक इस साइड रहेगा ये बाजू, और दो पीछे क्लिप रहेगी स्टार की, तो वो मैं निकाल चुका हूँ। अब ये वाला स्क्रू खोलेंगे जैसे ही तो ये पूरा कंसोल बॉक्स निकल जाएगा। तो चलो फिर मैं खोलता हूँ, फिर निकाल के आपको आगे दिखाता हूँ। तो फाइनली जैसा कि देख पा रहे हैं इसमें भी स्क्रू दिया हुआ रहता है पीछे साइड से, तो ये स्क्रू चारों स्क्रू खोल दिया हूँ, खोल के मैं पीछे होल्ड कर दिया हूँ इसको, और ये स्क्रू खोल दिया हूँ। इजीली देख पा रहे हैं ये मूव हो रहा है, तो इसको मैं पीछे होल्ड कर देता हूँ, पीछे होल्ड कर दिया। तो गियर बॉक्स को मैं पलटी मार दूंगा। चार बारह नंबर रहेगा, जैसा कि देख पा रहे हैं चार दिया हुआ है, तो चारों खोल के मैं पलटी मार देता हूँ इसको, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली जैसा कि देख पा रहे हैं गियर बॉक्स को पलटी मार दिया हूँ और मेरे को स्विच बॉक्स का ये कवर निकाल चुका हूँ। बाकी ये सब खोलता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ क्या क्या खोलना पड़ रहा है। तो चलो फिर मैं खोलने के लिए स्टार्ट कर रहा हूँ। तो फाइनली जैसा कि देख पा रहे हैं मैं डैशबोर्ड का लगभग सब कुछ खोल दिया हूँ। ये वाली सॉकेट खोलना पड़ता है, ये केबल खोलना पड़ेगा आपको, और यहाँ अर्थिंग का रही वायर ये निकालना पड़ेगा, और इधर बारह नंबर दो रहेगा साइड में, वो दोनों निकालना पड़ेगा। ये साइड पैनल खोलना पड़ेगा, ये वाला पैनल खोलना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ दो बारह नंबर दिया रहेगा, ये वाला दोनों खोलना पड़ेगा। उसके बाद इतनी सारी सॉकेट जो देख रहे हैं ये वाली सब सॉकेट खोलना पड़ेगा आपको। उसके बाद ये वाली अर्थिंग का, उसके बाद स्टीयरिंग कॉलम देख पा रहे हैं मैं अलग ही कर दिया हूँ इसको। उसके बाद ये दोनों केबल निकालना पड़ेगा आपको, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो फाइनली सब खुल चुका है अपना। तो चलो फिर मैं अब डैशबोर्ड को पलटी मार के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। जैसा कि दिखाया मैंने आपको क्या क्या खोलना पड़ा मेरे को, तो सब खोल चुका हूँ। तो चलो फिर मैं डैशबोर्ड को पलटी मार के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। और हो सकता है कुछ भूल भी भूल भी सकता हूँ जो कि प्रॉपर दिखा नहीं पाऊँगा क्योंकि याद नहीं रहता है उतना। तो चलो फिर मैं पलटी मार देता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। फाइनली जैसा कि देख पा रहे डैशबोर्ड खुल चुकी है अपनी। अब रही है क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट, एक यहाँ दिया है दस नंबर और एक नीचे है।
एक इधर तीन, एक यहाँ चार, एक पाँच, टोटल छः दिया है। बाहर से इसको कुछ नहीं दिया है, सब अंदर से ही दिया है। बाहर से सिर्फ एक्सपेंशन वाल के पास का और हीटर पाइप खोलना पड़ेगा अपने को। हीटर पाइप नहीं भी खोलूंगा तो चलेगा। तो चलो फिर मैं सब खोल के आगे आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली जैसा कि देख पा रहे सब बोल्ट मैंने खोल दिया है, देख पा रहे सब बोल्ट खुल चुकी है। अब मैं इसको थोड़ा पीछे ले लेता हूँ। हीटर कॉइल का पाइप खोला नहीं हूँ, और यहाँ से इधर और एक नीचे स्क्रू रहेगा ये वाली, जैसा कि देख पा रहे हैं। ये स्क्रू खोलूंगा तो ये वाला बॉडी जो है ना, कूलिंग कॉइल वाला बॉडी अपना अलग हो जाएगा। तो हम ऐसे ही निकालेंगे, क्योंकि इसका हीटर का पाइप जो निकालेंगे ना आप, तो बहुत दिक्कत रहता है निकालना, निकल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। तो अपना कूलेंट का भी ये हो जाएगा, कूलेंट भी नीचे गिर जाएगा। इस वजह से मैं इसको स्क्रू खोल के ही निकालूंगा यहाँ से। तो चलो फिर मैं खोलने के लिए स्टार्ट करता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली जैसा कि देख पा रहे हैं मैं खोल दिया हूँ, और नीचे का सेटअप भी देख लीजिए। ये वाला पट्टी खोलेंगे तभी नीचे का स्क्रू खुलेगा आप, क्योंकि वहाँ कोई पाना जाने का साधन नहीं रहता, इस वजह से ये वाला पट्टी खोलेंगे तो टोटल पांच स्क्रू खोलना पड़ता है। तो ये अलग हो जाएगा अब, जैसा कि देख पा रहे हैं ये अलग हो गया अभी, जैसा कि देख पा रहे हैं निकल चुका है। अब देख लीजिए यहाँ स्क्रू कितना रहता है, एक स्क्रू यहाँ रहता है, एक यहाँ रहता है, दो, और इधर रहता है ऊपर, टोटल पांच स्क्रू रहता है। तो चलो फिर मैं इसका इवापोरेटर कॉइल रिप्लेस करके आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली मैं इसको बाहर ले लिया हूँ। तो चलो फिर इसको मैं खोलता हूँ नीचे वाला पोर्शन ब्लोअर की तरफ का, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली खुल चुका अपना। तो ये रही कूलिंग कॉइल जूनी वाली। अब मैं नया वाला सबसे पहले आपको प्राइस दिखा देता हूँ, पच्चीस सौ पच्चीस रुपये की है। तो इसको खोलता हूँ मैं, जैसा कि देख पा रहे हैं ये रही नया वाला। तो चलो इसका एक्सटेंशन वाला इसमें लगा करके मैं फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं नया वाला बैठ चुका है, देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से बैठ चुका है। सेंसर का लोकेशन भी देख लीजिए और जूना वाला कूलिंग कॉइल देख लीजिए आप। दिखा इसलिए रहा हूँ क्योंकि कभी भी आपको पार्ट की ज़रूरत पड़े तो आप सैंपल देख सकते हैं। तो चलो फिर मैं इसको फिटिंग करता हूँ, फिटिंग करके आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली फिट हो चुकी है। चलो फिर मैं इसको गाड़ी में फिटिंग करके आगे आपको दिखाता हूँ।
तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट बैठ चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब मेरे को डैशबोर्ड डालने का है, सब मैं फिट कर दिया हूँ। डैशबोर्ड डाल के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली सब मेरा फिट हो चुका है। गियर बॉक्स का कंसोल बॉक्स लगाना बाकी है और ये टूल बॉक्स, इधर का पैनल, इधर का पैनल लग चुका है। बाकी ये सब सॉकेट वगैरह सब लगा दिया हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। स्टीयरिंग कॉलम भी लगा दिया हूँ, सब लग चुका है। तो चलो फिर मैं इसको बाहर आपको लेके जाता हूँ और फाइनली ये सब फिट करके फिर आगे दिखाऊंगा। तो चलो सबसे पहले बाहर लेके जाता हूँ, प्रेशर वगैरह नाइट्रोजन का प्रेशर मारा हूँ लीक टेस्ट करने के लिए। तो चलो बाहर लेके जाता हूँ मैं आपको। तो जैसा कि देख पा रहे हैं लो वाला एडेप्टर लगा हुआ है और नाइट्रोजन का प्रेशर है तीन सौ के ऊपर मारा हूँ, थोड़ा सा ऊपर। और ये रही नाइट्रोजन का सिलेंडर। तो चलो फिर मैं बाहर अंदर जब तक फिटिंग कर लेता हूँ, फिर आगे आपको दिखाऊंगा। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं गाड़ी पूरी फाइनली फिट हो चुकी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सब चीज फिट कर दिया हूँ, जैसा कि देख पा रहे हैं सब कुछ फिट हो गई है। तो चलो फिर मैं आपको बाहर लेके जाता हूँ और बाहर लेकर के प्रेशर मारा था जितना उतना होल्ड है क्या नहीं, फिर आगे का दिखाऊंगा आपको। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं नाइट्रोजन का प्रेशर मार के रखा था, तीन सौ से थोड़ा डाउन हो गया, क्योंकि मैंने जो है ना ये वाली लाइन में जो प्रेशर गया ना खोला ना, इस वजह से प्रेशर थोड़ा ड्रॉप हो गया, होल्ड में था। तो चलो ये प्रेशर मैं छोड़ देता हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं दोनों लाइन का प्रेशर छोड़ रहा हूँ, धीरे धीरे ड्रॉप हो रहा है प्रेशर, देख पा रहे हैं आप। पूरा छोड़ देता हूँ, खोल देता हूँ इसको, जितना भी प्रेशर रहेगा नाइट्रोजन का सब निकल जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं जीरो हो गया प्रेशर और नहीं आ रहा है। तो इधर में भी देख लीजिए जीरो जीरो हो गया। तो चलो फिर मैं इसको वैक्यूम में लगा देता हूँ। वैक्यूम में जैसा कि देख पा रहे हैं मैं वैक्यूम में लगाने जा रहा हूँ इसको।
उसको पूछ रहा था कि मैं पूछ लिया।
दस मिनट के लिए वैक्यूम लगा दिया हूँ। तो चलो दस मिनट बाद फिर मिलता है मिलते हैं अपन। तो जैसा कि देख पा रहे हैं अपना वैक्यूम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको गैस चार्जिंग को ले लेता हूँ। मैं कोई भी वैगनर में ढाई सौ ग्राम ही गैस मारता हूँ, क्योंकि ढाई सौ ग्राम में कूलिंग मस्त कड़क आती है, इसमें प्रॉपर तरीके से कूलिंग होता है, बराबर होता है सब। तो जैसा कि देख पा रहे हैं ढाई सौ ग्राम सेट हो गया। और मैं थोड़ा सा ऑयल डाल देता हूँ इसमें, पचास एम एल, बस ज़्यादा नहीं डालूंगा। तो चलो इंटर करता हूँ इसको मैं। जैसा कि देख पा रहे हैं गैस फिट हो चुका। अब चलो मैं फिर अंदर गाड़ी चालू करके कूलिंग टेम्परेचर वगैरह दिखाता हूँ आपको। हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली मैं गाड़ी के अंदर आ चुका हूँ और गाड़ी अपनी अभी चालू है, एसी चालू रखा हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं लाइट ग्लो है और ब्लोअर चालू है, आउटसाइड एयर बंद रखा हूँ। कूलिंग टेम्परेचर आप देख लीजिए फाइव पॉइंट सिक्स पे आ चुका है, फाइव पॉइंट फाइव और भी ड्रॉप हो रहा है।
यानी कूलिंग प्रॉपर हो रहा है। तो बाकी अब मैं इसका हीटर हाई करता हूँ, एसी चालू रखा हूँ और हीटिंग टेम्परेचर देखिए बढ़ रहा है धीरे धीरे। तो थोड़ी देर वीडियो होल्ड करता हूँ और देखता हूँ हीटिंग टेम्परेचर कहाँ तक पहुँच रहा है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फिफ्टी पे आ चुका है हीटिंग टेम्परेचर, यानी इसका सभी सिस्टम प्रॉपर चल रहा है। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको दिखाया इसका डैशबोर्ड खोल के कैसे कैसे क्या क्या खोला मैंने सब कुछ दिखाया। हो सकता है जाने अनजाने में कोई चीज़ बताना भूल गया हूँ, तो बाकी सब मैं बताने की कोशिश किया हूँ। और तो इसका मैं डैशबोर्ड खोल के कैसे कैसे दिखाया, गैस चार्जिंग वगैरह, रिकवरी, नाइट्रोजन प्रेशर सब कुछ करके दिखाया। तो ये सब कुछ ना सिर्फ आपको ही दिखा रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। जब आपको चीज़ें समझ में आ जाए ना तो आप कहीं भी काम करवाएंगे ना, करवाने जाएंगे ना, तो थोड़ा बहुत तो नॉलेज होनी चाहिए आपको। इस वजह से आप देखेंगे वीडियो तो आपको थोड़ा बहुत समझ में आएगा। तो आपके गाड़ी में कभी काम निकला तो आप करवाने जाएँ तो आपको समझ में आना चाहिए, बस यही है। तो आप मेरे को सपोर्ट कीजिए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब करेंगे तभी मैं नेक्स्ट वीडियो जो है अच्छी तरीके से बनाने की कोशिश करूंगा। और इससे पहले मैं और भी वैगनर दो हज़ार तेरह चौदह का मॉडल का डैशबोर्ड खोल चुका हूं, तो वो वीडियो अगर आप देखना चाहेंगे चाहते हैं या फिर चाहेंगे तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ उसका लिंक दिया हुआ रहेगा। ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ उसका लिंक दिया हुआ रहेगा। तो चलो फिर जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।